खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। केजरीवाल दिल्ली में कांग्रेस से गठबंधन चाहते हैं और कांग्रेस की तरफ से साफ साफ मना किया जा चुका है, लेकिन अब जो हो रहा है वो हैरान करने वाला और उसी को लेकर हंगामा मचा हुआ है। दरअसल दिल्ली कांग्रेस के प्रभारी हैं पीसी चाको। पीसी चाको का एक ऑडियो वायरल है जिसमें वो अपने कार्यकर्ताओं से केजरीवाल से गठबंधन के बारे में राय मांग रहे हैं। अब इस वायरल ऑडियो सर्वे पर शीला दीक्षित ने ही सवाल उठा दिए। शीला दीक्षित दिल्ली कांग्रेस की अध्यक्ष हैं। शीला ने एबीपी न्यूज से कहा है कि जब गठबंधन नहीं करने पर फैसला हो चुका है तो फिर सर्वे का क्या मतलब है। तो शक्ति आप कांग्रेस का जिस पर यह सर्वे किया जा रहा है पीसी चाको की तरफ से, और देखिए सर्वे में सीधे सीधे यह पूछा जा रहा है अपने कार्यकर्ताओं से कि क्या बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस को आपसे गठबंधन करना चाहिए।
पीसी चाको दिल्ली कांग्रेस का प्रभारी बोल रहा हूं। बीजेपी को हराने के लिए क्या कांग्रेस पार्टी को आम आदमी पार्टी से गठबंधन करना चाहिए? हाँ के लिए एक दबाए, ना के लिए दो दबाए।
तो ये है वो ऑडियो जो वायरल हो रहा है, पीसी चाको का ये ऑडियो कांग्रेस नेता का, जो सीधे सीधे कार्यकर्ताओं का मन टटोल रहे हैं और उनसे सवाल ये पूछ रहे हैं कि क्या बीजेपी को हराने के लिए दिल्ली में कांग्रेस को आम आदमी पार्टी से गठबंधन करना चाहिए। इसी को लेकर घमासान, क्योंकि दिल्ली कांग्रेस की अध्यक्ष शीला दीक्षित और वो एक बार फिर से कह रही हैं कि आम आदमी पार्टी से गठबंधन का तो कांग्रेस के साथ कोई सवाल ही नहीं होता है। कांग्रेस नेता पीसी चाको के ऑडियो पर शीला दीक्षित ने कहा, मेरी जानकारी में नहीं है कि ये क्या हो रहा है।
दिल्ली प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष शीला दीक्षित ने साफ कर दिया था कि आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं होगा, लेकिन अब ऐसी खबरें सामने आई हैं कि पीसी चाको ने बाकायदा एक ओपिनियन करना शुरू कर दिया है दिल्ली में। मैम, इस तरीके की जानकारी आपको भी मिली है?
नहीं, मुझे नहीं, मुझे आज न्यूज़पेपर्स में मिली बस है, मुझे वैसे बिल्कुल नहीं पता था, क्योंकि फाइनल डिसीजन मेरे ख्याल से और मेरी नज़र में राहुल जी ने ले लिया था कि हम गठबंधन नहीं करेंगे और उसमें चाको भी जी थे।
जी। जी, और उसके बाद में बैठक के बाद में खुद चाको जी ने कहा था कि शीला दीक्षित जी का अंतिम फैसला होगा और आपने फैसला अपना ले लिया था।
हाँ, तो वो तो ले लिया था ना, राहुल जी के सामने लिया था, उसके बाद तो नहीं लिया ना कोई वो फैसला।
जी। हम्म।
अब सडनली आज अखबारों में ये पढ़ रहे हैं।
जी, और मैम, कांग्रेस के कई कार्यकर्ताओं से बात हुई, उनके पास इस तरीके का कॉल पहुंच रहा है और उनका ये कहना है कि कल दोपहर से कॉल आना शुरू हुआ है।
अब हुआ होगा तो चाको जी ने हमें तो किसी को बताया नहीं, मेरे को तो नहीं मालूम था।
प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते आपकी बिना जानकारी के इस तरीके से जो है कार्रवाई चल रही है?
किसी भी प्रदेश, मेरे ही सिर्फ नहीं है, किसी भी प्रदेश अध्यक्ष के बिना जानकारी के कोई फैसला नहीं लेना चाहिए।
जी मैम, और मैम इस सबके बीच में अ- अरविंद केजरीवाल लगातार कल भी जब वो सामने आया, उनका कहना था हरियाणा को लेकर के अब हम जो है राहुल जी से अपील कर रहे हैं, दिल्ली में हमारे सारे उम्मीदवार जीत रहे हैं। राहुल जी ने कहा कि हमारे सारे उम्मीदवार जीत रहे हैं, लेकिन इस सबके बीच में फिर ये, ये कहाँ से गठबंधन की सुगबुगाहट?
देखिए, कोई फोर्सेस हैं जो हमारे अंदर हैं या बाहर हैं, मुझे नहीं मालूम, जो कोई चीज़ को सक्सेसफुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये कमेंट्स करने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
कमेंट्स जो केंद्र डिसाइड कर लेता है वो फाइनल होता है, फिर उसको उठाने की क्या ज़रूरत है।
और मैम।
तो दिल्ली कांग्रेस की अध्यक्ष शीला दीक्षित को आप सुन रहे थे। शीला दीक्षित बिल्कुल राजी नहीं कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का गठबंधन दिल्ली में हो। हालाँकि आपका चैनल एबीपी न्यूज आपको ये गठबंधन मीटर दिखा रहा है कि अगर गठबंधन हो जाता है कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का, राहुल गांधी और अरविंद केजरीवाल अगर हाथ मिला लेते हैं तो फिर दिल्ली की तस्वीर क्या होगी। दिल्ली में कितनी लोकसभा की सीटें हैं? कुल सात हैं। 2014 में क्या हुआ था, सातों सीटें जो हैं वो बीजेपी के खाते में गई थी। दिल्ली का गणित ये कहता है, सीधा सीधा गणित है ये दिल्ली का, कि अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ में आ जाती है तो वोट शेयर उसका बढ़ जाएगा सीधे बीजेपी से। बीजेपी छियालीस दशमलव छह तीन फीसद और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का मिलकर अड़तालीस दशमलव तीन फीसद का ये वोट शेयर 2014 लोकसभा चुनाव के मुताबिक, मतलब सीधे बढ़त बना लेगी आम आदमी पार्टी और कांग्रेस बीजेपी पर। और ऐसे में 2014 के ये नतीजे आपके सामने, जहाँ बीजेपी ने सुपड़ा साफ किया था, सात की सात लोकसभा सीटें दिल्ली की बीजेपी के खाते में आई थी, वही छियालीस दशमलव चार फीसद वोट बीजेपी का। आम आदमी पार्टी कांग्रेस खाता भी नहीं खोल पाए थे, बत्तीस फीसद से ज्यादा, करीब तैंतीस फीसद आम आदमी पार्टी का वोट शेयर, कांग्रेस का करीब पंद्रह फीसद वोट शेयर, और यही मिलाकर हम आपको आंकड़ा दिखा रहे थे। और कुल मिलाकर अगर साथ आ जाते हैं आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, तो जैसा कि ये गणित कहता है 2014 के मुकाबले दिल्ली की सात में से छह सीटों पर यह गठबंधन आप और कांग्रेस का बढ़त बना लेगा और बीजेपी को बड़ी मुश्किल हो जाएगी। फिलहाल जो हमने आपको देश का मूड में सर्वे दिखाया था उसमें तो फिलहाल यही तस्वीर उभर रही है कि अलग-अलग अगर तीनों दल लड़ेंगे तो फिर सीधे फायदा बीजेपी को हो रहा है दिल्ली में।